Hello friends, welcome to swing trade. Friends, आज की वीडियो में हम बात करेंगे nmdc कंपनी के बारे में। nmdc कंपनी में अभी कुछ अपॉर्चुनिटी नजर आ रहा है, तो इस स्टॉक में अगर आपका पोजीशन है तो आपको क्या करना चाहिए आगे के लिए और कौन सा लेवल हमें आगे आने वाले दिनों में देखने को मिल सकता है और ये स्टॉक को हम किसी बेसिस पे सिलेक्शन किए हैं और कौन सा पोर्टफोलियो में हम इसको लेके चल सकते हैं, या तो फिर लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो में लेके चल सकते हैं या तो फिर swing trade के लिए लेके चल सकते हैं। फ्रेंड्स, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सबको मैं जरूर रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप इस चैनल पे नया है तो चैनल को तो पहले सब्सक्राइब कर लीजिए, उसके बाद में यहाँ से जाके ये जो वीडियो है ना ये एक बार जरूर देख लीजिए, जो कि बीस हज़ार रुपये इन्वेस्टमेंट करके आप कैसे एक बढ़िया सा वेल्थ बना सकते हैं। अगर आप Stock Market में न्यूली एंटर किए हैं, आप अगर न्यूली Stock Market में, मार्केट में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, ये वीडियो को जरूर देख लीजिए। ये बहुत काम का वीडियो है और आपको बहुत अच्छा एक इन्वेस्टमेंट का आइडिया मिल सकता है। यहाँ से इन्वेस्टमेंट करके कैसे हम अच्छा सा कंपनी को चूज करके एक अच्छा वेल्थ क्रिएट कर सकते हैं। ये वीडियो को अगर आप देखेंगे तो आप बिल्कुल समझ जाएंगे फ्रेंड्स, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे अगर हम बात करेंगे nmdc के बारे में, तो nmdc जो कंपनी है national mineral development corporation company है। ये जो कंपनी है सरकार कंपनी है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की कंपनी है, नवरत्न कंपनी है। तो इस हिसाब से कंपनी का अगर हम बात करेंगे, ये कंपनी अड़तीस हज़ार करोड़ का मार्केट कैप है और कंपनी का जो पी का हम बात करते हैं तो 3.71 पी है, मतलब कितना वैल्यूएशन चीप पे अभी अवेलेबल है स्टॉक। और आरओसी की जब हम बात करेंगे, return on capital employed 29 ROC है। अगर हम डेट की बात करते हैं, डेट फ्री कंपनी है, डेट फ्री कंपनी है, प्रमोटर प्लेज भी जीरो है। जब हम ऑल टाइम हाई का बात करेंगे तो यहाँ पे 572 के पास में स्टॉक अवेलेबल, जो इसका ऑल टाइम हाई है। अभी जो करंट मार्केट प्राइस चल रहा है 133 के पास में। इसका बुक वैल्यू देखिए 121 के पास में बुक वैल्यू है, मतलब नियरेस्ट बाय है बुक वैल्यू। अगर हम कंपनी का प्रॉफिट की बात करेंगे तो अभी क्वार्टरली रिजल्ट एक बार देख लेते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पे क्वार्टरली रिजल्ट जब देखेंगे तो यहाँ पे सितंबर का क्वार्टर में 6,794 करोड़ का यहाँ पे सेल्स हुआ है, जो कि लास्ट सितंबर में 2,230 करोड़ का सेल्स हुआ था। सेल्स में बहुत बढ़िया सा इंप्रूवमेंट नजर आ रहा है। यहाँ से दिसंबर के बाद में से बढ़िया सा यहाँ पे इंप्रूवमेंट नजर आ रहा है सेल्स में। अगर हम प्रॉफिट की भी बात करेंगे तो प्रॉफिट में भी बहुत बढ़िया सा एक ग्रोथ नजर आ रहा है। अगर हम यहाँ पे देखते हैं सितंबर में 2326 करोड़ का यहाँ पे प्रॉफिट हुआ है, नेट प्रॉफिट। जब लास्ट सितंबर की हम बात करेंगे तो यहाँ पे 752 करोड़ का यहाँ पे नेट प्रॉफिट था। तो नेट प्रॉफिट में एक बढ़िया सा जंप देखने को मिल रहा है फ्रेंड्स। अगर यहाँ पे हम लास्ट चार क्वार्टर का प्रॉफिट की बात करेंगे तो यहाँ पे 10,000 करोड़ का है, यहाँ पे 10,500 करोड़ का यहाँ पे प्रॉफिट है, नेट प्रॉफिट। अगर हम सेल्स की बात करते हैं यहाँ पे 24,500 करोड़ का यहाँ पे सेल्स देखने को मिल रहा है, जो कि लास्ट चार क्वार्टर में।
ये सबसे हाईएस्ट सेल्स है। देखिए फ्रेंड्स, ये सबसे हाईएस्ट सेल्स अभी देखने को मिल रहा है। अगर हम प्रॉफिट का भी बात करेंगे तो प्रॉफिट भी सबसे हाईएस्ट प्रॉफिट है, ठीक है। तो अगर हम प्रमोटर का अगर यहाँ यहाँ पे हम अगर रिजर्व की बात करते हैं तो रिजर्व भी सबसे हाईएस्ट रिजर्व है। अभी देखिए थर्टी फाइव थाउजेंड करोड़ का रिजर्व कंपनी के पास में है और रिजर्व लास्ट अगर सितंबर में हम देखते मार्च में देखते हैं तो यहाँ पे ट्वेंटी नाइन थाउजेंड करोड़ का रिजर्व था। रिजर्व में भी बहुत बढ़िया सा ग्रोथ नजर आ रहा है। अगर प्रमोटर का होल्डिंग का बात करते हैं तो यहाँ पे प्रमोटर के पास में सेवेंटी परसेंटेज का स्टेक है, प्रमोटर के पास में एफआई के पास में सिक्स पॉइंट एट परसेंटेज है, डीआई के पास में ट्वेंटी वन परसेंटेज है और पब्लिक के पास में टेन परसेंटेज है। और प्रमोटर देखा जाएगा तो कौन है, तो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, ठीक है, सरकारी कंपनी है। तो यहाँ पे जब हम बात करेंगे तो अभी लेवल से जाने से पहले एक बार आज का दिन का कारोबार देख लेते हैं। आज का दिन में कितना परसेंटेज का ट्रेडेड ट्रेडेड क्वांटिटी है और आज के दिन में कितना डिलीवरी उठाया गया फ्रेंड्स। देखिए तो यहाँ पे ये जो है आज के दिन में अगर हम देखेंगे यहाँ पे 70 लाख क्वांटिटी यहाँ पे ट्रेडिंग हुआ है। अगर हम डिलीवरी देखेंगे यहाँ पे 31 लाख डिलीवरी उठाया गया, जो कि 41 परसेंटेज का डिलीवरी उठाया गया फ्रेंड्स। ये एक बहुत अच्छा डिलीवरी उठाया गया है स्टॉक में। अगर हम इस कंपनी का अगर हम डिविडेंड का भी बात करेंगे, देखिए डिविडेंड भी बहुत बढ़िया सा डिविडेंड पेइंग दे रहा है। तो 7.76 का डिविडेंड दिया था जो कि मार्च में। तो जो भी लॉन्ग टर्म में पोर्टफोलियो में लेके रखते हैं उनको डिविडेंड का फ़ायदा होता है, लेकिन अगर उसी टाइम पे अगर हम इन्वेस्टमेंट करके चलते हैं तो उस टाइम पे भी हमें डिविडेंड मिल जाता है। लेकिन हमारा तो swing trade है, तो ये स्टॉक को तो हम swing trade के लिए सिलेक्ट किए हैं, इसको तो लॉन्ग टर्म के लिए हम सिलेक्ट नहीं किए, मैं पहले से आपको बोल देता हूँ। लेकिन अगर आपका कोई लेवल पे आप बाय किए हैं तो कौन से टारगेट तक जा सकता है ये ज़रूर मैं आपको चार्ट में आपको बताने की कोशिश करूंगा फ्रेंड्स। अभी चलिए चार्ट पे चलते हैं, फिर बात करेंगे। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे जो रेड कलर का लाइन है फ्रेंड्स, ये हंड्रेड डे का मूविंग एवरेज है और ये जो ब्लैक कलर का लाइन है ये टू हंड्रेड डे का मूविंग एवरेज है। आपको अगर फ्रेंड्स अगर मालूम, अगर आप सीखना चाहते हैं कैसे हम मूविंग एवरेज सेट करते हैं या तो फिर एनएसई में कैसे हम चार्ट रीड करते हैं, एनएसई में कैसे डाटा वगैरह चेक करते हैं और यहाँ पे स्क्रीनर डॉट इन कैसे यूज करते हैं, आपको सारे वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और नहीं तो यहाँ पे आप प्लेलिस्ट में विजिट करके जरूर देख सकते हैं। प्लेलिस्ट में ये दोनों प्लेलिस्ट जरूर विजिट कर लीजिए, जो कि ट्रेडिंग व्यू ट्यूटोरियल है और बेसिक बिगिनर ZERODHA, ये दोनों प्लेलिस्ट जब जब आप विजिट करेंगे ना तो आपको काफ़ी सारा चीज़ सीखने को मिलेगा। अभी यहाँ पे हंड्रेड डे का मूविंग एवरेज के बिलो भी आ चुका है और two hundred day moving average का बिलो भी आ चुका है। तो अभी का मार्केट सिनेरियो में तो सारे stock two hundred day hundred day moving average का नीचे ही ट्रेड कर रहे हैं। तो अगर इसी हिसाब से हम देखेंगे तो कंपनी अभी बेहतरीन अभी एक पोजीशन पे खड़ा है, जो कि यहाँ पे एक देखिए यहाँ पे सपोर्ट है, तीन बार ये स्टॉक ने यहाँ पे सपोर्ट लिया है। अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे भी एक बार सपोर्ट लिया है, यहाँ पे भी एक बार सपोर्ट लिया है, यहाँ पे अभी भी एक बार सपोर्ट लिया है। मार्केट में काफ़ी ज़्यादा करेक्शन है, उसके बावजूद भी वो अपने लेवल को तोड़ नहीं रहा है, ठीक है ना, उसी लेवल पे अभी भी खड़ा है।
अगर इसी हिसाब से अगर हम इसी लेवल पे बाई करके चलेंगे, इसका टारगेट हमें आगे आने वाले दिनों में क्या टारगेट रह सकता है फ्रेंड्स, वो टारगेट को भी हमें ज़रूर एक बार एनालिसिस करना पड़ेगा। अगर हम देखते हैं आरएसआई का लेवल एक बार देख लेंगे तो फ्रेंड्स यहाँ पे आरएसआई का जो लेवल है 38 पे आरएसआई है, जो कि अभी कोई प्रॉब्लम नहीं है। आरएसआई 38 पे है, हम बिलो 40 का आरएसआई को हम अच्छा कंसिडर कर सकते हैं वैल्यूएशन का हिसाब से। अगर इसी हिसाब से कंपनी में क्यों बोल रहा हूँ ये कौन से लेवल तक जा सकता है फ्रेंड्स, इसका प्रॉफिट देखिए, पहला प्रॉफिट देख लीजिए किस हिसाब से प्रॉफिट ग्रो हुआ है। यहाँ पे दस हज़ार करोड़ का प्रॉफिट है, जो कि लास्ट अभी कभी भी ऐसा दस हज़ार करोड़ का प्रॉफिट कभी भी कोई भी साल पोस्ट नहीं किया है, तो अभी हाईएस्ट प्रॉफिट पोस्ट किया है। तो इस हिसाब से अगर हम एक लेवल निकालेंगे तो वो लेवल पे कौन सा लेवल तक जा सकता है। अभी नियरेस्ट जो हाई है, नियरेस्ट हाई तक तो जरूर जा सकता है, लेकिन अगर नियरेस्ट हाई का हम बात करेंगे तो यहाँ पे देखिए ये नियरेस्ट हाई जो है 212 है, 212 तक तो जरूर जा सकता है, इसके लिए तो हमें कोई डाउट भी नहीं है। ये अगर देखेंगे तो नियरेस्ट हाई का अभी कितना परसेंटेज गेन है फ्रेंड्स, अगर नियरेस्ट हाई का हम बात करते हैं यहाँ पे एक 57 परसेंटेज का गेन फ्रेंड्स मिल सकता है, जो कि ये आपको ज़्यादा दिन भी नहीं लगेगा। ये जो गेन है आपको six months to one year में ज़रूर अचीव हो सकता है, ठीक है। और ये जो लेवल है, ये लेवल भी एक बार पीछे अगर हम एक बार वन वीक का भी कैंडल स्टिक पैटर्न चार्ट कर सेट करके एक बार देखते हैं तो ये जो लेवल है, ये लेवल में कभी स्टॉक आया है कि नहीं आया है, एक बार ज़रूर चेक करेंगे। जहाँ तक हम 2014 की बात करेंगे तो 2014 को भी ये लेवल ज़रूर आया था एक बार, ठीक है ना। तो ये वीकली चार्ट में भी ये लेवल बिल्कुल शो हो रहा है, जो कि 2014 का इस लेवल पे आया हुआ है स्टॉक, ठीक है। 2014 में 2014 में प्रॉफिट क्या था, अगर 2014 का बात करेंगे तो यहाँ पे 6371 करोड़ का प्रॉफिट था, सेल्स 12000 करोड़ का सेल्स था। अभी इसी इसी हिसाब से अगर हम देखते हैं सेल्स में भी बहुत बढ़िया सा ग्रोथ नजर आ रहा है, जो कि 24,000 करोड़ का यहाँ पे सेल्स है। इसी हिसाब से अगर हम प्रॉफिट भी देखेंगे, प्रॉफिट में भी बहुत बढ़िया सा ग्रोथ नजर आ रहा है, जो कि 10,500 करोड़ का प्रॉफिट है। तो इसी हिसाब से मुझे ऐसा लगता है ये स्टॉक का जो रेजिस्टेंस तक जरूर जा सकता है। अगर आपको यहाँ तक होल्ड करना है तो कर सकते हैं जो 212 तक, लेकिन उससे पहले अगर आप सेफ जोन पे अगर प्रॉफिट बुकिंग करना चाहते हैं तो ये लेवल तक आप जरूर रुक सकते हैं, जो कि आपको विदाउट टेंशन आपको ये जरूर आपको एक लेवल मिल सकता है। देखिए वीकली चार्ट पे ये जो लेवल है ना, ये लेवल कई बार यहाँ पे रेजिस्टेंस फेस किया। आप देखिए यहाँ पे, यहाँ पे भी एक बार रेजिस्टेंस फेस किया है, यहाँ पे भी दो बार रेजिस्टेंस फेस किया है, यहाँ पे भी एक बार रेजिस्टेंस फेस किया है। तो इस हिसाब से अगर हम देखते हैं वो लेवल कितने का निकल करके आता है, एक बार ज़रूर देखेंगे, ज़रूर एक बार चार्ट पे चेक करने की कोशिश करेंगे फ्रेंड्स। अभी देखिए 195 लेवल तक आप जरूर रख सकते हैं, जो पहला टारगेट आपका रहेगा 195, नोट करके चलिए फ्रेंड्स। आप अगर 195 नहीं तो ये इस चार्ट को आप फोटो खींच लीजिए। यहाँ पे देखिए अगर आप यहाँ पे, यहाँ से अगर आप बाय करके चल रहे हैं, आपका जो टारगेट है 195 तक अगर इस स्टॉक को लेके चलते हैं, आपको फिर भी एक 45 परसेंटेज का गेन मिल सकता है फ्रेंड्स। ये इतना टेंशन भी नहीं है, इतना रिस्क भी नहीं है, क्योंकि हम ये जो चीज़ है ना, ये सारे चीज़ को हमने स्टडी किया है, ठीक है। यहाँ पे रेजिस्टेंस भी आपको दिख रहा है, कई बार रेजिस्टेंस फेस किया हुआ है, तो उसी हिसाब से यहाँ पे भी एक रेजिस्टेंस है। और जहाँ तक आप बोलेंगे कि यहाँ पे देखिए इतना बड़ा कंसोलिडेशन था, ये सब क्या है, अगर इस चीज़ का बात करेंगे तो हम तो फंडामेंटल के हिसाब से प्रॉफिट ग्रोथ को भी तो हम अपना नज़र में रख रहे हैं ना। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जो गिरावट चल रहा था उसके पीछे का प्रॉफिट नहीं हो पा रहा था, ठीक है ना। तो यहाँ पे 6300 था, उसके बाद में ढाई हज़ार करोड़ का हुआ, ढाई हज़ार करोड़ हुआ, तीन हज़ार आठ सौ हुआ, चार हज़ार छः सौ हुआ। लेकिन अभी का सिनारियो तो देख लीजिए, अभी का सिनारियो दस हज़ार करोड़ हो चुका है। तो इस हिसाब से स्टॉक का प्राइस इससे भी डबल हो सकता है। मेरे हिसाब से ये स्टॉक का प्राइस जो मैं 212 का बात कर रहा हूँ तो यहाँ तक तो जाएगा ही, उससे ऊपर भी जा सकता है। जो नेक्स्ट टारगेट है ना, ऐसा भी हो सकता है ये स्टॉक 284 तक जा सकता है, लेकिन ऐसा इमीडिएटली आपको नहीं दिखेगा। ये जो स्टॉक है 284 तक अभी इमीडिएटली ये स्टॉक नहीं जा सकता है, उसके लिए थोड़ा टाइम लगेगा। उतना दिन अगर आप होल्ड करके चलेंगे तो नेक्स्ट रेजिस्टेंस तक जा सकता है, जो कि 294 तक निकल करके आता है। लेकिन उसके लिए आपको वक्त लग सकता है, जो कि एक साल दो साल भी लग सकता है, क्योंकि उसका गेन परसेंटेज भी तो ज़्यादा है। तो मेरे हिसाब से आप अगर सेफर साइड से अगर इसको आप swing trade के लिए लेना चाहेंगे फ्रेंड्स, आप ये लेवल तक जरूर लेके चल सकते हैं, जो कि 195 है। तो आपको ये लेवल बहुत जल्दी देख सकता है, जो कि एक साल के अंदर ये टारगेट आपका अचीव हो सकता है। एक साल से पहले पहले आपको ये टारगेट अचीव हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि एक बार रिटेस्ट किया है, फिर उसके बाद में मार्केट में जैसे करेक्शन हुआ है, अभी स्टॉक नीचे आया है, फिर से ये लेवल जरूर दिखाएगा आपको। सिक्स मंथ्स भी हो सकता है, एक साल भी लग सकता है। एक साल अगर रख भी लिया तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्रमोटर का होल्डिंग भी बहुत बढ़िया है, सरकारी कंपनी है, बुक वैल्यू को नज़दीक मिल रहा है, बहुत बड़ा करेक्शन पे मिल रहा है, और यहाँ पे प्रॉफिट ग्रोथ भी बढ़िया है, नवरत्ना कंपनी है। तो इस हिसाब से आपको जो फास्ट टारगेट रहेगा फ्रेंड्स, नोट करके चलिए, 195 है। जो सेकंड टारगेट है 212 है, 212 के पास में सेकंड टारगेट में आप प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एक सौ वन नाइन्टी फाइव, दो सौ बारह तो कोई प्रॉब्लम नहीं, यहाँ तक आप लेके चल सकते हैं। लेकिन अगर आपको 294 लेवल तक अगर होल्ड करना है, इसके लिए बहुत टाइम आपको होल्ड करना पड़ सकता है। यहाँ पे देखिए 120 परसेंटेज का गेन है फ्रेंड्स, ऐसा हो सकता है इसके लिए आपको दो साल लग जाए, तीन साल भी लग सकता है। तीन साल बल्कि ये इतना दिन नहीं लगेगा, क्योंकि इस हिसाब से जो प्रॉफिट पोस्ट किया हुआ है वो लेवल जरूर हमें देखने को मिल सकता है, लेकिन उसके लिए आपको वक्त लग सकता है, दो साल तो मिनिमम लग ही सकता है। लेकिन फिर भी आप सेफर साइड से मेरे हिसाब से मैं आपको बताना चाहूँगा, आप 195 में प्रॉफिट बुकिंग कर लीजिए, नहीं तो 212 में प्रॉफिट बुकिंग कर लीजिए। एक बहुत बड़ा शॉर्ट टर्म में है, आपको एक अच्छा सा गेन देखने को मिल सकता है फ्रेंड्स।
लेकिन पोर्टफोलियो को जरूर डाइवर्सिफिकेशन रखिए, मैक्सिमम फाइव परसेंटेज इन्वेस्टमेंट इसी स्टॉक में कीजिए। ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करने की कोई इतना ये नहीं है, क्योंकि ऐसा तो अपॉर्चुनिटी हमारे पास में बहुत है, कोई एक स्टॉक नहीं है, बहुत सारा अपॉर्चुनिटी हमारे पास में अवेलेबल है। अगर आपको अपॉर्चुनिटी देखना है तो आप जाके पुराना वीडियो देख सकते हैं। यहाँ पे swing trade का काफ़ी सारा स्टॉक का हमने एनालिसिस किया हुआ है। आपके पोर्टफोलियो में अगर कोई स्टॉक है तो आपको कहाँ तक प्रॉफिट बुकिंग करना चाहिए तो ज़रूर जाके फ्रेंड्स देख के आप सीख सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप इस चैनल पे नया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिए और फ्रेंड्स के साथ में भी शेयर कर दीजिए, ताकि वो भी Stock Market में थोड़ा सा एनालिसिस करके और थोड़ा सा ये चार्ट वगैरह कैसे एनालिसिस करते हैं सब सीख के बढ़िया सा ट्रेड ले सकते हैं और अच्छा सा प्रॉफिट गेन कर सकते हैं friends. Thank you very much friends for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।